दोस्तों एका फिर से स्वागत है आपका हमारी क्यों में है क्या आपने कभी सोचा है कि सिर्फ 5 सेकंड के लिए अगर ऑक्सीजन हमारी प्रत्वी से पूरी तरीके से गायब हो जाए तो क्या होगा? दोस्तों अक्सर हमें कहा जाता है कि पेड़ पौते लगाओ ऑक्सीजन बहुत सरूरी है मैं यकीन से कह रहा हूँ इस वीडियो को देखने के बाद आपको ऑक्सीजन की असली एहमियत पता चले की और आप मेंसे जातर लोग ये बास सोच रहे होंगे कि पास सेकेंड में तो क्या होगा? सास रोक लेंगे? पास सेकेंड भई कौन सी बड़ी बात है? है ना? दोस्तों हम आपको बता दें पलक जपकते ही ताज महल स्टैचू अफ यूनिटी कुतुब मिनार समेथ दुनिया की एक-एक इमारत चकना चूर हो जाएगी ऐसा इसलिए होगा क्यूंकि लगबग हर इमारत कंक्रीट से बनती है और कंक्रीट के कड़ों यानि पार्टिकल्स को एकठा ऑक्सीजन ही रखता है बिन ऑक्सीजन के कंक्रीट सिर्फ धूल है इन पांस सिकंड्स में ही आपकी चमड़ी एकदम चल जाएगी दरसल सूरे की क्रिणों के साथ बहुत डेंजरिस अल्टरावालेंट रेस भी आती है जो हमारी चमड़ी के लिए बहुत खातक है ओजोन लेयर ही इन अल्टरावालेंट रेस को हमारी चमडी को जलाने से रोकता है ओजोन लेयर ओक्सीजन की मॉलिक्यूल से ही बनती है अगर ओजोन लेयर नहीं होगी तो हम पापड की तरहां सिख जाएंगे यकीन मानिये इन 5 सेकंड्स में हमारे कान के परदे फट जाएंगे ओक्सीजन खोने का मतलब हमारे आज पास के एर प्रिशर का 21% कम होना है हवा के दबाव में अचानक से बदलाव होगा जो हमारा कान एड़प्ट नहीं कर पाएगा जिसके वज़ा से हम हमेशा के लिए सुनने की क्षमता को खो देंगे इनी 5 सेकंड्स में धर्ती की सर्फेस यानि सता तूट कर चकना चूर हो जाएगी आपके पैरों के नीचे जो जमीन है वो तूटना चालू हो जाएगी और वो तब तक तूटेगी जब तक सब कुछ खत ना हो जाए और आप धर्ती में समा जाएगे ऐसा इसलिए होगा क्योंकि प्रत्वी की जो सता है वो 45 परसेंट आक्सीजन से बनी है जी हाँ 45 प्रतिशत और आक्सीजन ही इसके पार्टिकल्स को जोड कर रखता है आक्सीजन के गायब हो जाने से ये जोड छूट जाएगा और पैरों के तले जमीन खिसक जाएगी और इनी पांच सेकेंट्स में सारी नॉन इलेक्ट्रिक गाणिया बंद हो जाएगी और सारे हवाई जहास, हेलिकॉप्टर्स, जमीन पर आ कि रेंगे आपको पता है आग जलने के लिए ऑक्सीजन जरूरी है और इंजन चलने के लिए कंबरिशन प्रॉसस का होना बहुत सरूरी है इट इस वेरी वेरी इंपॉर्टन्ट ओक्सीजन ना होने पर कंबरिशन नहीं होगा और सारे इंजन बंद हो जाएगे इन 5 सिगंट्स में ओशन जैसे सभी जलसंसाधन गैस में बदल जाएगे क्योंकि पानी जो होता है वो दो एलिमेंट से बना होता है हाइडरोजन और अक्सीजन और जब अक्सीजन मौजूद नहीं होगा तो केवल बचेगा हाइडरोजन और हाइडरोजन सबसे हलकी कैस है तो ये जल्द ही प्रत्वी से निकल कर स्पेस में चला जाएगा दिन में भी पूरी दुनिया में अंधेरा चा जाएगा ऐसा इसलिए होगा क्योंकि अक्सीजन सूरी की किर्णों को फैलाने में मदद करती है और अगर उक्सीजन नहीं होगी तो रोशनी नहीं पहलेगी और पूरी दुनिया में अंधेरा चा जाएगा आप सोचने होंगे पांस सेकंड्स के बाद क्या होगा तो दोस्तों पांस सेकंड्स के बाद जो होगा उसको देखने के लिए आप जिन्दा नहीं पच सकते ऐसा इसलिए होगा क्योंकि आपका शरीर सत्तर प्तिशत पानी से बना होता है और जैसा कि आपको पताए अक्सीजन के बिना पानी असंभव है तो हमारे सारे सेल्स विसफोट हो जाएंगे सोचे सिर्फ 5 सिकंड्स ऑक्सीजन ना होने पर इस दुनिया का क्या होगा अब समझाया होगा कि ऑक्सीजन की क्या वैल्यू है दोस्तों हमारी वीडियो आपको कैसे लगी प्लीज कॉमेंट करके जरूर बताईएगा और साथ में इसे और लोगे साथ शेयर कीजेगा जिससे उन्हें ऑक्सीजन की वैल्यू पता चल सके आप बताईए अगली वीडियों किस टॉपिक पर बनाएं हम आपके लिए इंट्रेस्टिंग वीडियो लेकर आते रहेंगे बस हमारे पेज को लाइक करतीजे मिलते हैं आप से एकली वीडियो में तिल देन बबाई टेक केर